कितना मिनिट बता दीजे मैं उतना ही बोलऊ रहुने किरपया जहां सब आपस बात करने को बिज़्ाइट चेर की तरफ से बात करें सारी सारài सार माफी चाहता हूँ माफी चाहता हूँ मेरी मनशा कतही नहीं थी कि मैं चेर के बिलग जा करके अपने साथियों से बात करूँ लेकिन मैं सबसे पहले तो सर आपके माध्यम से सदन का धन्यवाद करना चाहता हूँ तक्रीबन तीसरा दिन है आज इस पर बहुत लंबी बहस हुई काफी सार्थक बातचीत हुई सदन में कोई भी ऐसा सदस्य नहीं था जिसको इस बिल की भावना से कोई विरोध हो ऐसा संसदी लोकतंत्र में कम अवसर ऐसे होते हैं जब विरोध की गुनजाश बिलकुल नहीं होती है बलकि सभी साथ ही किसी ने किसी प्रकार से उन्होंने इस विशय पर इसको इसके विस्तारी करण की बात की इसके अंदर कुछ ऐसे बिंदू मुझे बताए जो मुझे और समाहरित करने चाहिए थे जब मैंने बिल बनाया था तो जाहिर तोर पर मैं सबसे पहले आपके माध्यम से सारे सदस्यों को धन्यवाद करना चाहता हूँ शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ सर जिस शिद्दत से आज हमारे भाजपा के साथ ही उनिफॉर्म सिविल कोर्ट को ले करके जो की बिल इंटुड्यूस हो चुका है हेल्थ पर हम में से किसी ने भी जिसने हाल के एक वर्ष पुर्व जब हमने कोविट की भी शिका देखी हमने ऑक्सिजन के लिए हाहकार देखा हॉस्पिटल बेट के लिए हाहकार देखा इसी सदर में चर्चा हुई और सारे सदस्यों ने अपनी कलेक्टिव हेल्पलेसनेस को कई दफा मैसूस किया इश्वर न करे वो च्छन इस देश को फिर देखना पड़े इश्वर न करे उस तरह की हाहाकार की परिस्थित यहां पुना पैदा हो इस देश में लेकिन उसके लिए क्या वश्चक मैं धन्यवाद करना चाहता हूं मानिय मंत्री जी वो मुझसे कहक बैठी हुए हैं संजीदगी से भरे हुए लोग लेकिन चिंता यह सामुहिक होनी चाहिए सर्थ मैं क्यों कह रहा हूं हमारे कई पीजेपी की बी सदा से और अलग अलग दलों के सदा से ने आंगनवारी और आशाकर्मियों की बात की और कहा कि यह फ्रेंट लाइन वर्कर्स हैं फ्रेंट लाइन वर्कर्स के लिए तालियां बजी फ्रेंट लाइन वर्कर्स के लिए अन्य तरह के समारो हुए लेकिन सर्थ वो फ्रेंट लाइन वर्कर्स जिन्दा इंसान हैं वो तालियों से उनका पेट नहीं भरेगा उनके घर की चिंताएं खत्म नहीं होगी आंगानवारी वर्कर आशा वर्कर आपके हेल्थ का पूरा बोज जोते हैं अपने कंदों पे उनके कंदें पर जो बोज है वो दिनों दिन बढ़ता जा रहा है सर उनकी देर ओवर्वर्क्ट और अंडर पेट काम इतना ज्यादा और उसके एवज में उन्हें क्या दे रहे हैं कोई सोसल सिक्यॉरिटी नहीं कितना मान दे पीनट ये नजरिया आपको राइट टू हेल्थ के विस्तारी करन और उस गोल तक पहुँचने में मदद नहीं करेगा ये मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूँ ऐसा नहीं कि राइट टू हेल्थ पर पहली बार जबकि मैं इस पर रिसर्च कर रहा था सर बामुश्किल दस बारा मिनिट लोगा खतम कर दोगा इस पर जब मैं रिसर्च कर रहा था तो संबिधान सभा की बैटकों में भी चड़ चाओ खास करके एक व्यक्ति जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने पबलिक हेल्थ सिस्टम के बारे में क्या कहा मैं बाबा साहब को इस बहस में लाना चाओंगा बाबा साहब का नजरिया बिल्कुल साफ था कि पबलिक हेल्थ सिस्टम सोचल सिक्यॉरिटी के बगार नागरी का सबली करन नहीं हो सकता और आज हमने उस चोटे से फॉर्मूले को भुला दिया है उसको वापस लाने की जरूरत है और मैं समझता हूँ मानिय मंत्री जी ने एक बात कही मैं साहमत हूँ कि बजट लगातार बढ़ा रहा है मंत्री महोदिया है मानिय उपसभापती महोद है ये जो आंकड़ा है ना इस आंकड़े का ब्याकरन अधूत है मेरी सैलरी मैं विश्विद्याले से लेता हूँ मेरी सैलरी बढ़ी माली जी इंक्रिमेंट लगता है तो वो बढ़ा एक साल में अब उस इंक्रिमेंट को आप इंफलेशन के इंडेक्स में देखी आप अगर एलोकेशन का रियल टाइम वैल्यू जज़ करेंगे ना तो आपको लगेगा कि इट इस टू लिटल और इवन टू लेट तो आकरों को लेकर के कहेंगे कि यू पिये के दौरान इतना था हमने इतना बढ़ाया बाकी इंडाइसेस को सामने रखिए और तब कहिए और दुनिया के गरीब गरीब मुलक सर हमसे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं हमसे गरीब हैं लेकिन हेल्थ में हमका एक्स्पेंडिचर हमसे ज़्यादा है क्योंकि वो जानते हैं कि जब तक पाब्लिक हेल्थ परामीटर्स को दूरुस्त नहीं किया जाएगा आप कितनों रेटॉरिकल चीजें कर लें वो जमीन पर कभी भी नहीं आ पाएंगी सर ग्रामीन भारत हमारी चर्चा से अक्सर विलग रह जाता है मैं मान्य मंत्री साहिबा से आग्रह करूंगा देखी अक्सर क्या होता है कि आप जब किसी हास्पिटल को विजिट करते है तो पहले से जानकारी होती है किसी क्या कहते है पियसी को विजिट करते है पहले से जानकारी होती है हम सुना करते है राजा महराजाओं में ना मेरा यकीन है अन्द मैं चाहता हूँ को उनका उदारन दिया जाए लेकिन सुनते थे किसी हंदुस्तान में कुछ राजा महराजा होते थे जो वेश बदल करके जाया करते थे निरिक्षन करने के लिए वेश बदल करके जाईए एकदम पूरा का पूरा आप बोलें आप इधर चेर की तरफ देखें प्लेज आपस में एक माननीय माननीय उपसभापती मोहद है एक दो उदारन छोटा छोटा दूँगा अटल जी एक दिन अटल जी बोल रहे थे कॉंग्रेस के कुछ सदोस्यों ने टोका कि अटल जी इतना लंबा बोल रहे हैं बोला बिना प्रिपेर करके आया हूँ प्रिपेर करता तो छोटा बोलता बिना प्रिपरेशन के बोल रहा है जाहिर है सम्मान है हम के लिए और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैंने पहले कह दिया था ज्यादा वक्त नहीं लेंगा मैं जानता हूँ आज शुक्रवार है आप सब को कोई ने कोई इंगेजमेंट तुरंद बाहर होगा और मजबूरी है पार्टी वीप है कि बटना है एनिवे मानने नहीं अपसा भापती महुद है तो ग्रामीन भारत क लेकर के जो मेरी चिंताएं थी मैंने कहा एक मैं अगर राइट टु हेल्थ अगर हमने एंशूर कर लिया मुझे याद है जब आटी की बात हो रही थी तब भी बहुत लोगों की आपतियां थी किसे क्या होगा इसे क्या बदलाव आएगा जब आप किसी चीज को इस तरह से legislative framework देते हैं तो उससे क्या होता है नहीं कि अन्याई जो लोगों के साथ दरबदर होता है अलग अलग स्तर पर और मैं एक छोटा उदारन दूंगा ये ऑक्सपाम की इंडिया discrimination report मैं इसको पढ़ना नहीं चाहता सर मैंने मार्क किया था इसमें कि कई राजियों में स्तिती है कि इन patient care में किस तरह का discrimination होता है खास करके अगर आप अनुसुची जाती जन जाती अत्यंत पिछले वर्गों से आते हैं या आम तोर पे आप गरीब हैं अगर मैं वर्गी है श्रिंखला की बात करूँ ये विस्तार में ये report बताता है मैं माने मंत्री जी को ये report बेज़ हैं एक और चीज सर कहकर के आप वट आप वांटे तो एक्चुली से सजब मैंने कहा लेजिसलेटिवली गारेंटीड राइट विल मेक एकसेस टू हल्थ लीगली बाइंडिंग और एंशूर अकांटिबिलिटी दवाई की बढ़ती कीमतों के बारे मैं मैंने पहले भी कहा दोबारा कह रहा हूँ मेंटल हेल्थ मानसिक रोग को लेकर के बहस में भी कम चर्चा हुई थी मेरा उद्यश है था कि इस पर व्यापक चर्चा हूँ क्योंकि कोविट पेंडमिक के बाद मेंटल हेल्थ के केसेस में बार सी आई है और उस बार की वज़ा से सब एक बड़ी आबादी है जो एफोर्ड नहीं कर सकती है इंस्यूरेंस कमपनियां हैं उनसे आप कभी बात करके देखिए रैंडम चेक करवाईए कई सारे जो मेंटल हेल्थ एल्मेंट हैं उनको वो क्लेम में आने ही नहीं देते हैं ये सारी चीजें मैं समझता हूँ कि अगर हम इस पर करें फ्रेंट लाइन वर्कर्स के बारे मैंने आप से कह दिया सिर्फ इतना कहूंगा कि सुप्रीम कोट ने भी अप्रील दोहजार बाइस में पेमिन्ट ऑफ ग्राचिटी एक को कहा था अपलीकेबल करो आंगनवारी सेंटर्स में ये मैं मानिये सरवोची नियाले के माध् आफिस्यरीज आफिस कांट्री पार्ट अफ अब पारडाइम इच गाल वेलप सेट और वेलफ़ेर स्टेट में ये ये लाभारती की संग्या कि ये लाभारती है कोई लाबारती नहीं सकते। मैंने बार बार कहा है इसी सदन में बड़े कोई भी पार्टी आजगल तो कॉम्पटिशन चल पड़ा है मुफ्ट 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 अरे मुफ्ट कुछ नहीं है उसका टेक्स है किसी भी फॉर्म में हो आप उसके टेक्स का एक मिनिमम्म रिलीफ दे रहे हैं इसको मुफ्ट मत कहिए और ये बेनिफिसियरी के नजरी से मत देखिए राइट के नजरी से देखिए अधिकार के नजरी से देखिए एक एक हासे के लिए छोटी चीज़ सुना करके खत्म कर दूँगा हाथ से के लिए विंस्टन चर्चिल रूजवेल्ट के यहां जाते थे प्रेसिडेंट रूजवेल्ट विल्चेयर पर चलते थे और चर्चिल अपने विट के लिए फेमस थे हनाएक उनकी पॉलिटिक्स से हम लोग इतफाक नहीं रखते हैं कभी नहीं उच्छा जैसे ही विल्चेयर वहां ले गए तो अपनी विल्चेयर को मोरा आप चर्चिल देखिए कैसे समालते हैं वह कहते हैं लुक मिस्टर प्रेसिडेंट प्रैमिनिस्टर अफ यूके हाज नाथिंग तो हाइड फ्रम इसलिए कहा थोड़ा हलके माहल के लिए मैं इच बिल हम सब के मन का है लेकिन मंत्री महदिया मुझे देख रहे हैं टुकु टुकु और बांके लोग भी तो मैं मत बिवाजन की अपने टेम्टेशन को कर्व करता हूं इस अपील के साथ इस अपील के साथ कि सर आज नहीं तो कल ये बिलाएगा आज नहीं तो कल ये होना है आप तो दूसरों की भी चीजों का स्रे लेते हैं ये करके अपना स्रे खुद ले लीजिए अगर याप ये कर बैठे तो बहुत बड़ा एहसान होगा इस देश पर इस देश के नागरिकों पर और शाय एक आगे जब हम बात करेंगे ना तो हेल्थ को लाभारती के नजरिय से नहीं अधिकार के नजरिये से बात करेंगे हमारे आशा कर्मी प्रोटक्टेट होंगे अंगनवारी कर्मी प्रोटक्टेट होंगे डॉक्तर पेशें ट में पेटर होगा पीछस देनी होगी सरकारी आस्पताल में कुद्ते नहीं सो रहा ह rif connects पे ये शायब प्रफुसर मनोज कुमार जहां आप पूट इसमें सर करार करवाना चाहता हूं आप उनिफॉर्म सिविल कोट वापस ले लिजी भी को नहीं तो इन लाइटर नोट इसमें आप स्पोर्गन मैं फ्रेंज करार करवाना चाहता हूं है इस पोकें अन्याइटर आप लेव जविजी रखेंश रखेंश केसे इसलिए नदाज पीजिए फिर्फॉर्म से फुट आप इस बिल पर पंदरह लोग बोल चुके हैं और लगभग साहे चाहर घंटे से अधिक बहस हुई दो आजवार। नवी जोब टू